ये है विवित भारती पत्र अबली में सुनिये शोताओं की पत्र और उनके उत्तर पत्र अबली में सुनिये शोताओं की पत्र और उनके उत्तर सबी शोताओं को अमरकांत और रिनू चतुरवेदी का नमस्कार आज के फनकार मनोरंजन का एक खजाना है ये कारिकरम शोताओं के लिए पुराना है मन्चाहे गीत और आपकी फर्माईश में खुशियां भर जाती हैं दिले नाशाद में फिल्म एक गाने अनेक और F.I.D. पुनो इनकी शुरुआत कीजिए श्रीमान जी SMS के बहाने VBS के तरहने हर दिन मैसेज भेज़ कर सुनता हूँ आठ गाने क्या बात है क्या बात है बच्पन से सुन रहा हूँ VBS का प्रसारण सुन सुन कर सीख गया हूँ शब्दों का उच्चारण बहुत खूब बहुत खूब बहुत खूब शराफद जी शुक्रिया कि आपने लिखा और पहले भी जो आपने कविता लिखी थी सच मुच अमरकान जी याद आ गई ये उसी का आगे का भाग है लेकिन हमें लगता है कि ये भी अपने आप में सुतंत रहे अब श्रोता ये ना परेशान हों कि उनसे पहली मिस हो गई मिस हो गई ये तो सही बात है कि अगर वो छूट गई तो कहीं कसक रहती है मन में कि वो कविता हमने क्यों नहीं सुना लेकिन ये ना परेशान हों कि इससे कोई दिक्कत होगी ये अपने आप में स्वतंत्र है, पूरी है ये कविता, और बहुत अच्छी बात आपने लिखी है, आप लोग कुछ से सुनते हैं, सीखते हैं, और मनुरंचन करते हैं, जानकारी मिलती है, बहुत-बहुत शुक्रिया इस खत के लिए. रतन जैन और कोकिला जैन, हमारे श्रोता हैं ये, रायपूर मोधा पारा में रहते हैं, और इन्होंने कुछ-कुछ मिलती जुलती बात कही है, कि भूले बिसर गीत प्रोग्राम है, उन्होंने कहा है कि ये तो एक खजाना है, जो बहुत-बहुती रोज लुटाता है, ऐसा ख कालाब उठाते हैं और उसको कभी भी चूकने नहीं देते हैं, कोकिला जी और रतन जी, बहुत-बहुत धन्यवाद, हम खुश किसमत हैं कि ऐसी चीज़े हम आपको दे पा रहे हैं, तो रेनु जी ये जो इस तरह की बातें जब आती हैं, तो खुशी के साथ-साथ थोड़ इसी प्रेड़ना भी मिलती है, थोड़ा उत्साहा भी बढ़ता है, कुछ और नया करने के लिए, कुछ और अच्छे प्रोग्रामों की तरफ आगे बढ़ने के लिए, अब एक पत्र है, मुकेश दिनकर कासले करजी का, इनका कहना है कि मन्चाहेगीत प्रोग्राम में एक यह गलत बात है, आपको 200-300 पत्र जब मिलते हैं, तो कोशिश तो यह करना चाहिए, आपको कि जादर से जादर पत्र शामिल हो, मुकेश कासले कर नाम है, अम्हमकेश जी, यह बात तो सही है, लेकिन अभी हमारे कुछ रोता यह भी कहते हैं, कि आप जो 3-4 नाम केवल शाम बहुत सारे पत्र हम शामिल करेंगे तो यह तो करेक्टरम जो है वह SMS के बहाने जैसा हो जाएगा तो शोता हो सबके अपनी अपनी एक सीमा है हम कुछ इस तरह से संतुलन करना चाहते हैं कि आपके नाम भी शामिल हो और मनुरंचर भी आपका होता रहे यानि कि आप गीत भी स पात में है ग्राम बड़ागाओं तैसील कुम्बराज के मांगी लाल धाकड़ साहब का जे इनको हमारे यहां से प्रसारित होने वाला कारिक्रम सेहत नामा बहुत अच्छा लगता है अब इनका कहना है कि सर्दियों का समय है और घर घर में बीमारियों जो हैं वो सर्दी से जूरी जो होती हैं वो हो रही है ऐसे समय में आपको निमोनिया पर एक कारिक्रम जरूर प्रसारित करना चाहिए हम देखते हैं वैसे बहुत आगे तक हमरा कारिक्रम निश्चित हो चुका होता है, ऐसे में बहुत ज्यादा बदलाओ की गुंसाइश नहीं रहती है, हो सकता है अमरकान जी की निमूनिया पर करक्रम और नियत हो, उसमर प्रसारित करने के लिए उसकी विवस्था हो चुकी हो, आप सेहत नामा करक्रम सुनते रहें, बलकि यूँ विविदा कारक्रम का प्रसारण जो हुआ 22 नवंबर को, वी शांता राम जी पर बातचीत की गई, बहुत अच्छा लगा ये कारक्रम, और विविद भारती का स्थान बिलकुल खाने में नमक की तरह है, लेखक हैं इस पत्र के प्रदीव जैन सिमगा 36 गड़ के हमारे शोत प्रदीव जी बहुत बहुत धन्यवाद, वाकई नमक का जो महतो है, वो सब जानते हैं, कुछ कहने की जरूरत नहीं है और आप इतना महत विविद भारती को दे रहे हैं, बहुत बहुत धन्यवाद, और हम भी शोताओं आपको उतना ही महतों देते हैं जी बिल्कुल सही कहा आपने, हमारे लिए शोता जैसे इनोंने कहा कि खाने में नमक, हम तो कहते हैं शोता ही हमारा जो घर में रोटी बनती है, वो इन शोताओं की वज़े सही होता है, हमारे लिए तो शोता ही सब कुछ है जी हाँ वो भी बात है और यूँ अगर हम बात करें विविद भारती की बात तो शोता जो है हम उन्हीं के लिए सब कुछ लेकर आते हैं, पत्र शोता आप लिखते हैं, पसंद हम आपकी जो है उसको सराखों पर रखते हैं और कोशिश करते हैं कि आपकी ही पसंद के सारे क कारेक्रम आएं क्योंकि हम सिर्फ आपको ध्यान में रखकर ही सब चीजों का नियोजन करते हैं भड़भून जी आगर यह मद्यप्रदेश में कोई जगे है वहां से रगुनात मालवी भंवरबाई सुष्मा पुष्पा मम्ता मंचू इन्होंने पत्र लिखा है सिर्फ तारी करेक्रम जो प्रसारित हुआ वह भी बहुत अच्छा था और क्या लिखें जागोश सुभों हो गई के करेक्रम के बारे में सुभध पांच सच जoh आता है उसके बारे में इन्होंने लिखा है कि बहुत खुषी हुई सुनकर बहुत मन प्रसन्न हो गया सुभसुभा यह का संदर में पत्र बहुत कम आते हैं और हमें लगता है कि शोता इतनी सुभेह सुन नहीं पाते होंगे लेकिन आप सुनते हैं। और उसके बाद आपने पत्र लिखा बहुत दन्यवाद। बिविद भारती से प्रसारिच छायगीत और आज के फनकार कारिकम ऐसे कारिकम हैं जो ऐसा लगता है कि कभी बंद ही ना हो ये हैं 36 गार देवरी भाटा पारा के गन्नुलाल रजक माया राम रजक खोर बरहा साहू और आकाश साहू इनका कहना है और रेनु चतरवेदी और अ आज से नजाने कहां चला गया लीजे मिल गया सोनु मोनु प्रजापती इनका एक अलग तरह का सुझाओ है कहना इनका यह है कि आप शोताओं की बसंद के गाने तो सुनवाते हैं यह तो हर एक लगबग बहुत से प्रोग्राम है आप ऐसा प्रोग्राम शुरू करें जिसम मेल के द्वारा हमें पत्र लिखा मुहम्मद सलाउदीन साहब हैं यह और मेरट शहर में रहते हैं बड़ा लंबा चोड़ा पत्र लिखा है सभी कारिक्रमों की तारीफ के साथ इन्हों ने यह लिखा है कि सुबह से जब रेडियो शुरू होता है तो रात में 11 बजे के रखी हुई है तो इससे आप समझ सकते हैं कि हमारे जो शोता हैं वो समझ जाते हैं वो कि यह समझाना चाहते हैं हमें कि हम कितने द्यान से प्रोग्राम सुनते हैं देखे केवल समझाने की बात नहीं है अमरकान जी यह वाकई बहुत ध्यान से सुनते हैं और कभी कभी तो हमें भी आश्चारे लगता है कि जिस चीज़ पर हमारा ध्यान नहीं गया हमारे शोताओं ने ध्यान दिया तो यह तो लगाओ की बात है कि किस तरह से इनका हो जाएंगी कि विविद भारती वो जादू की छड़ी है जो जहां भी घूम जाए वहाँ फूल फूल खिल जाते हैं क्या वात है क्या वात है तो फूल इसी तरह से खिलते रहें आप कारेक्राम सुनते रहें पत्र लिखते रहें और हम जवाब देते रहें यूं सिलसला चलता रहे लेकिन ये सिलसिला 1966 से चल रहा है इनका और इतनी उमर कैसे गुजर गई पता नहीं चला बस एक ही दुख है इमेल करना आता नहीं है इसलिए नहीं भेज पाते हैं कोई बात नहीं बिल्कुल मत भेजिए इमेल हम स्वागत करते हैं पोस्ट कार्ड का और पत्राव राची से आया है और इन्होंने साथ में कुछ और भी पत्रों की फोटो कोपी हमें भेजी है जो इन्होंने पहले हमें भेजे थे और इनका कहना है कि ये पत्र या तो हमें मिले नहीं है या जो भी है डाक में कहीं चले गए तो इसलिए अब जो पत्र इन्होंने भेजा ये registered AD भेजा है और इनका कहना है कि अगर आपको पत्र मिल गया हो तो सिर्फ मेरा नाम पढ़ दें आप ताकि मुझे ये इत्मिनान हो जाए कि मेरे बेजे पत्र आपको मिल रहे हैं तो आप पूरा पत्र ही पढ़ रहा हो इनका सारे का रीकर्मों की तारीफ के बाद ये कह रहे हैं कि लता जी का जो कारिकर्म है वो हमारे यहां से प्रसारित होना चाहिए बड़ा लबा चोड़ा सा एक इंटरियू खास तोर पर उजाले उनकी आदों के प्रोग्राम में इन्हों ने यह भी लिख भेजा है कि किस तरह से वो अपने जीवन से जुड़ी बहुत सी बातें लता जी बता सकती हैं, तो ये तो सच बात है, कह सकते हैं कि अपने आप में एक पूरी इंस्टिटूशन है वो, क्योंकि इतना लंबा अनुभा और हर दौर उन्होंने देखा, तो जाहिर है कि उनकी जो यादे हैं, वाके एक विष्तृत इntreview ये चाहते हैं, कि लता जी से करें और लता जी ने अपने कई इंटेविव में ये कहा है कि विविद भारती मेरी बड़ी बहन है, तो लता जी से यदि आप संपर्क करेंगे, तो लता जी मना नहीं करेंगी, ताकि हम सब लाभान वित हो सकें। कि जो उनकी अवस्था है वै है उसके हिसाब से बहुत मुश्किल लगता है कि वो आ सकें या वो अब हमें इतना वक्त दे सकें कि हम तीन चार पांच घंटे के कुछ रिकॉर्डिंग कर सकें फिर भी हम कोशिश करेंगे और रेनु जी लैदा जी का एक और इंट्रिव्यू प बिल्कुल सच कहा आपने और रेनु जी एक ये चमकता हुआ कुछ आप लेकर बैठे हुए क्या है ये जो चमक आप तक पहुंच रही है उसके पीछे की कहानी भी बताता हूं रेडियो कॉलोनी दिली में निधी में शराजी रहती है उन्होंने नए साल और क्रिसमस के मौक हुए हैं चमकदार शाही से हैपी निव यर हैपी क्रिसमस ये सब भी लिखा हुआ है एपलीक टाइप का लगाया है काट कर उसको सुनहरा भी है रुपहला भी है अंदर घंटी बनाई हुई है जो की क्रिसमस का प्रतीक है तो इन्होंने हम तक ये सब भेजा है ये इनका प पत्रवली में श्रोता सुन रहे थे अपने पत्रों के उत्तर